नमस्कार, अगर आप हमारे नए मित्र हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे मेरी हर रोज़ आपको कहानी मिलेगी और अगर कहानी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज की कहानी सुनते हैं। अपने पास इकलौता बचा सौ रुपया का नोट और एक थैला उठाकर श्यामलाल जी सब्जी मंडी जाने लगे तो अपनी पत्नी को आवाज़ दी, माधवी, माधवी, दरवाज़ा बंद कर लेना, मैं सब्जी लेकर आता हूँ। ठीक है, लेकिन धनिया पत्ती और हरी मिर्च लाना मत भूलना। चलते चलते श्यामलाल जी के दिमाग में कई तरह के विचार आ रहे थे। मस्तिष्क में असमंजस की स्थिति बनी हुई थी। अरे श्याम बाबू, आइए आइए, आज बड़े दिनों बाद दर्शन दिए आपने। पहले तो आए दिन सब्जियां लेने आते रहते थे। सब्जी वाले ने पूछा। हाँ दीनदयाल, पहले की बात और थी, लेकिन अब दो बूढ़े जन कितनी सब्जियां खा लेंगे। फिर महंगाई भी तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, इतना खर्चा क्यों करना भला। श्यामलाल जी ने जवाब में कहा, ये बात तो है बाबूजी। अच्छा बताइए, कौन कौन सी सब्जियां लेंगे? सब्जी वाले ने उत्सुकता से पूछा। तो सोच विचार करते हुए श्यामलाल जी बोले, बस आधा आधा किलो आलू, प्याज और आधा किलो टमाटर दे दो। थोड़ा धनिया भी डाल देना। ठीक है बाबूजी, डेढ़ सौ रुपये हो गए। सब सब्जियों के साथ धनिया पत्ती और हरी मिर्च डालते हुए सब्जी वाले ने कहा। तो श्यामलाल जी ने संकोच भरी नज़रों से उनकी ओर देखा और अपने कुर्ते की जेब से सौ रुपये निकाले और आगे बढ़ाते हुए बोले, दीनदयाल, अभी ये सौ रुपये ही रख लो। वो क्या है ना, पैसे तो मैं ज़्यादा लेकर आया नहीं था, लेकिन यहाँ आने से पहले दवाइयाँ खरीदने चला गया। दवाइयों की कीमतें भी इतनी बढ़ गई है कि बाकी सारे पैसे उसमें खर्च हो गए। पचास रुपये फिर दे दूँगा। तो दीनदयाल बोला, क्या बाबूजी, बरसों से आप मुझसे सब्जी खरीद रहे हैं, मैंने आपसे कभी पैसे मांगे हैं क्या? जब कभी पैसे हो तब दे देना। अभी ये सौ रुपये भी रख लीजिए। अरे नहीं दीनदयाल, मैं आता हूँ एक दो दिन में, कहते हुए श्यामलाल जी सब्जियाँ लेकर घर वापस लौट आए। अरे आ गए आप? ये क्या, आप तो पूरी पूरी तरह भीगे हुए हैं पसीने से, क्या पैदल गए थे? माधवी जी ने पूछा। तो श्यामलाल जी ने हाँ में सिर हिला दिया। फिर माधवी जी गुस्से से बोली, आपको कितनी बार कहा है कि ऑटो करके जाया करो, लेकिन मानते हैं कहाँ आप। ये क्या, आप तो सब्जियां लेने गए थे, बस आलू प्याज लेकर वापस आ गए।
तो क्या करता माधवी, सिर्फ सौ रुपये थे जेब में। ये सब्जियां भी डेढ़ सौ रुपये की है। अभी पचास रुपये देने बाकी रह गए हैं। इज्जत बचाने के लिए सब्जी वाले के सामने भी झूठ बोलना पड़ा कि पैसे तो लाया था पर दवाइयों पर खर्च हो गए। कहने को तो आईएएस बेटे का बाप हूँ पर जेब में एक फूटी कौड़ी भी नहीं। कहते कहते श्यामलाल जी की आंखों में नमी तैर गई तो माधवी जी ने उनके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली, अगर पेंशन के पैसे खत्म हो गए थे तो आदित्य को फ़ोन करके पैसे भेजने को कह देते, पेंशन आने में अभी दो तीन दिन बाकी है। लेकिन माधवी, ये बात उसे खुद भी तो समझनी चाहिए ना कि मैं अपने माता पिता के प्रति भी कुछ कर्तव्य उनके लिए है। पेंशन के तौर पर जो बीस हज़ार प्रति माह मिलते हैं उसमें से दस हज़ार लोन की किस्त के चले जाते हैं। वो लोन जो अपने बेटे आदित्य की पढ़ाई के लिए मैंने लिया था उसे मैं आज तक नहीं चुका पाया हूँ। इतनी कम आय में इस महानगर में रहना मुमकिन नहीं है। जिसका करियर बनाने के लिए हम लोगों ने अपनी इच्छाओं का गला घोट दिया, वही आज अपने माँ बाप को भुलाकर अपना अलग बंगला बनाकर ठाठ से जी रहा है। क्यों माधवी, क्या बुढ़ापे में हमें बच्चों के साथ की ज़रूरत नहीं थी? श्यामलाल जी के दिल की कड़वाहट शब्दों के जरिए बाहर आई तो माधवी जी के दिल में छिपा दर्द भी आंखों के जरिए बाहर आने को बेताब हो उठा। परंतु फिर अपने आंसुओं को किसी तरह छुपाते हुए चेहरे पर एक फीकी सी मुस्कुराहट लिए वो अपने पति को समझाने लगी, आप तो जानते ही हैं कि आजकल के बच्चे अपनी मर्जी के मालिक हैं, अपनी ज़िंदगी अपने तौर तरीके से जीना चाहते हैं, तो इसमें क्या हर्ज है। बच्चे खुश रहे, माँ बाप को तो इसी में खुशी मिल जाती है। बस करो माधवी, बस करो। हर बार की तरह आज भी बेटे बहू की करतूतों पर पर्दा डालने लगी। श्यामलाल जी ने गुस्से में कहा तो कुछ देर के लिए माधवी जी शांत हो गई और फिर प्यार से बोली, अजी मैं आपकी सारी बातों से सहमत हूँ, पर बड़े सयाने ये भी कह गए कि जब कहीं कहीं और ना चले तो स्वयं को समझा लेना चाहिए, भलाई इसी में है। तो चलिए फ़ोन लगाइए अपने बेटे को। श्यामलाल जी के हाथों में मोबाइल देते हुए माधवी जी ने कहा और उसके साथ सोफे पर बैठ गई। श्यामलाल जी ने फ़ोन लगाया, बेल बजती रही लेकिन किसी ने फ़ोन नहीं उठाया। बहुत बार कोशिश की तो आखिरकार उनके बेटे आदित्य ने फ़ोन उठा लिया, लेकिन श्यामलाल जी के कुछ कहने से पहले ही आदित्य बोला, पिताजी अभी मेरे पास बिल्कुल भी समय नहीं है, कल बात करता हूँ मैं आपसे। ऐसा कहकर उन, उन्होंने फ़ोन रख दिया। क्या हुआ जी, फ़ोन नहीं उठाया उसने? माधवी जी ने पूछा। तो श्यामलाल जी बोले, फ़ोन तो उठाया था लेकिन तुम्हारे लाडले के पास समय नहीं है, यह कहकर फ़ोन रख दिया कि कल बात करूँगा। अच्छा कोई बात नहीं, बड़ा अफसर है, होगा किसी ज़रूरी काम में, चलिए मैं चाय बनाती हूँ आपके लिए। कहते हुए माधवी जी रसोई में चली गई। अगले दिन श्यामलाल जी अपने बेटे के फ़ोन का इंतज़ार करते रहे करते रहे, लेकिन फ़ोन नहीं आया। ऐसा भी क्या व्यस्त है जो अपने माँ बाप को एक फ़ोन तक नहीं कर सकता। वो श्यामलाल जी उदासी भरे स्वर में बोले। तभी उनके मोबाइल की बेल बजी तो माधवी जी ने कहा, देखा हमारा बेटा इतना भी बुरा नहीं है जितना आप समझते हैं। अरे नहीं, आदित्य का फ़ोन नहीं है, ये तो शर्मा जी हैं, हमारे पुराने पड़ोसी। कहते हुए श्यामलाल जी ने फ़ोन उठाया तो दूसरी तरफ से आवाज़ आई, अरे भाई श्यामलाल जी कैसे हो, तबीयत तो ठीक ही है ना? हाँ हाँ सब ठीक है, श्यामलाल जी ने कहा। तो शर्मा जी बोले, अगर सब ठीक है तो कल पार्टी में क्यों नहीं आए आप दोनों? उनकी बात सुनकर श्यामलाल जी हैरानी भरे स्वर में बोले, पार्टी? कैसी पार्टी? अरे भाई कमाल करते हो तुम भी, कल तुम्हारे बेटे बहू की मैरिज एनिवर्सरी थी, क्या शानदार पार्टी दी थी उन्होंने, शर्मा जी ने कहा। तो श्यामलाल जी को तो जैसे काटो तो खून नहीं, उनका पूरा बदन एक सुन्न सा पड़ गया था। तभी शर्मा जी बोले, क्या हुआ श्यामलाल जी, कहाँ गुम हो गए? फिर स्वयं को संभालते हुए श्यामलाल जी ने कहा, अरे हाँ, वो बच्चों ने तो बुलाया था, लेकिन मेरे सिर में बहुत दर्द था, इसलिए कहीं जाने का मन नहीं हुआ, और वैसे भी मुझे तो घर का खाना भी भाता है। तो शर्मा जी ने कहा, वैसे श्यामलाल जी एक बात तो माननी पड़ेगी, आज जिस मुकाम पर आपका बेटा पहुंच चुका है आपके बरसों की तपस्या का ही फल है। इतने बड़े बड़े लोग के साथ उठना बैठना है उसका, और अब तो उसे नौकरी में और भी तरक्की मिल गई है। शर्मा जी कहते जा रहे थे और श्यामलाल जी नम आंखें लिए वो सब बातें सुनते जा रहे थे। शर्मा जी से बात करने के बाद जब श्यामलाल जी ने फ़ोन रखा तो माधवी जी हैरानी से बोली, आप फ़ोन पर झूठ क्यों बोल रहे थे? आपको कब हुआ सर दर्द? फिर श्यामलाल जी ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा, माधवी कल हमारे बेटे बहू की मैरिज एनिवर्सरी थी। कल रात को हमारे अफसर बेटे ने अपने दोस्तों को, जान पहचान वालों को फाइव स्टार होटल में पार्टी दी, इसी काम में व्यस्त होगा जो हमसे बात करने के लिए समय नहीं मिला उसके पास। यह सुनकर माधवी जी बोली, अरे हाँ, कल तो तीन अक्टूबर थी। तीन अक्टूबर को तो बच्चों की एनिवर्सरी होती है। हम कैसे भूल गए उसे विश करना। शायद इसलिए बच्चे हमसे नाराज़ होंगे। तभी तुम भी हद करती हो माधवी, हमने विश नहीं किया तो क्या तभी हमें पार्टी में नहीं बुलाया उन्होंने? अरे भाग्यवान, सच बात तो ये है कि शहर के इतने बड़े बड़े लोग आए थे कि उनके सामने हमें बुलाकर वो लोग अपना बेइज्जती नहीं करवाना चाहते थे, इसीलिए हम दोनों को नहीं बुलाया हमारे बेटे ने। अपने माँ बाप को न्योता तक नहीं दिया। अभी श्यामलाल जी अपनी पत्नी को यह सब बातें बता ही रहे थे कि उनके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आने लगे। देखा तो शर्मा जी ने रात की पार्टी की कुछ तस्वीरें और वीडियो व्हाट्सएप पर भेजी थी। तभी तस्वीरों और वीडियोज़ को देखकर श्यामलाल जी और माधवी जी हैरान हो गए। पार्टी वाकई बहुत शानदार थी। बड़े बड़े मंत्री और सेलिब्रिटीज आज आए हुए थे। आदित्य के दोस्तों और जान पहचान के लोगों के अलावा उनकी बहू के माता पिता और अन्य रिश्तेदार भी पार्टी में मौजूद थे। सेलिब्रेशन में एक बहुत बड़ा केक रखा गया था। बहू के माता पिता केक काटते समय उन दोनों के साथ खड़े थे। यह सब देखकर श्यामलाल जी और माधवी जी स्वयं को ज़मीन में गड़ा हुआ महसूस कर रहे थे। अगले दो दिन जैसे जैसे उन्होंने घर का खर्च लगाया, तीसरे दिन हाथ में पेंशन आई तो श्यामलाल जी पहले सब्जी वाले के पैसे देने चले गए, लेकिन घर जाने के लिए पैसे ही वापस मुड़े तो हर बार की तरह रास्ते में फलों की एक दुकान पर रुक गए। जैसे ही अंदर गए तो दुकानदार जिसका नाम सोहन था, उन्होंने देखते ही अपनी कुर्सी से उठकर उनके पैर छूने लगा तो श्यामलाल जी ने उसे अपने गले से लगा लिया। आप कैसे हैं काका? दुकानदार ने पूछा। तो श्यामलाल जी बोले, अच्छा हूँ बेटा, अच्छा हूँ। बहुत दिनों से तुमसे मुलाकात नहीं हुई थी तो मिलने चला आया। काम धंधा कैसा चल रहा है बेटा? काका, आपकी मेहरबानी और ऊपर वाले की कृपा से सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। कहते हुए सोहन लाल जी श्यामलाल जी के लिए फल डालने लगा। और नहीं बेटा, अरे रे नहीं बेटा नहीं, फलों की ज़रूरत नहीं है हमें। अरे खाया पिया करो काका, देखिए तो कमज़ोर होते जा रहे हैं आप। कहते हुए दुकानदार ने फलों का लिफाफा भर के उनके पास रख दिया। लेकिन सोहन बेटा, जितने पैसे लाया था वो तो खर्च हो गए। क्यों शर्मिंदा करते हैं काका, आपके कारण ही तो मैं आज अपने पैरों पर खड़ा हूँ। मैं भूला नहीं हूँ, जिस समय कोई भी मेरी मदद करने को तैयार नहीं था तो आपने ही तो मेरी मदद की थी। आठ वर्ष पहले जब मेरे पिता का साया मेरे सर से हट चुका था और मेरी माँ बीमार थी तो एक पैसा नहीं था मेरे पास उनके इलाज के लिए। उनका इलाज करवाने के लिए मैं चोरी का रास्ता अपनाने को मजबूर हो गया था। तब आपने एक सिर्फ मेरी माँ के इलाज में मेरी मदद की, बल्कि मुझे कुछ पैसे देकर ये कारोबार की शुरुआत करवा दी। आपके उन एहसानों का बदला तो मैं उम्र भर नहीं चुका सकता काका। कुछ देर सोहन के साथ हाल-चाल बांटकर श्यामलाल जी अपने घर वापस लौट आए। कुछ दिन यूं ही बीत गया। एक दिन सुबह सैर करके घर लौट रहे थे तो श्यामलाल जी बोले, अरे ये क्या माधवी, अभी तक सोई हो? तबीयत तो ठीक है ना? पता नहीं, फिर से सीने में जलन हो रही है। अरे माधवी, कितनी बार कहा है कि एक बार चलकर मैं चेकअप करवा लेते हैं, लेकिन तुम माधवी कहाँ हो? खर्च के डर से अपनी सेहत को तो नज़रअंदाज करना तो ठीक नहीं है ना। आज तुम्हें डॉक्टर के पास चलना ही पड़ेगा। जिद करके श्यामलाल जी माधवी जी को पास में रहने वाले अपने फैमिली डॉक्टर के पास ले गए। लेकिन डॉक्टर ने चेकअप करके बताया, मामला कुछ गंभीर है, आप इन्हें किसी अच्छे अस्पताल में दिखाइए। श्यामलाल जी चिंता में पड़ गए, ये सोचकर कि बड़े अस्पताल में खर्च भी बड़ा होगा। डॉक्टर से चेकअप करवा कर जब लौट रहे थे तो श्यामलाल जी ने फिर से अपने बेटे को फ़ोन लगाया। हेलो बेटा। हाँ पिताजी, कैसे हैं आप? बहुत दिनों से कोशिश कर रहा हूँ लेकिन थोड़ा समय निकाल कर आपसे मिलने आ सकूँ, लेकिन हर बार कोई ना कोई काम निकल आता है बेटा। वो तो मैं तो ठीक हूँ बेटा, पर तेरी माँ की तबीयत ठीक नहीं है। क्यों, क्या हुआ माँ को? आदित्य ने पूछा तो श्यामलाल जी रुंधे स्वर में बोले, पता नहीं, कुछ दिनों से बीमार रह रही है, बड़े अस्पताल में दिखाने की सलाह दी है डॉक्टर ने, और तुझे तो पता है कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। अरे पापा, तो उन्हें डॉक्टर मल्होत्रा के पास ले जाइए ना, मैं उनसे बात कर लूँगा। हाँ बेटा, वो तो ठीक है, परंतु अगर उन्होंने टेस्ट करवाने को कहा या फिर किसी और अस्पताल में जाने को कहा तो पैसे तो चाहिए होंगे ना।
अरे पिताजी, पूरे शहर में आप कहीं से भी इलाज करवाइए, कोई भी टेस्ट करवाइए, बस मुझसे बात करवा देना। अब मैं फ़ोन रखता हूँ। पिताजी, थोड़ा काम है। श्यामलाल जी फ़ोन पर हेलो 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 करते रह गए, पर दूसरी ओर से तो फ़ोन कट चुका था। लाचार होकर वे कुर्सी पर बैठ गए। तीन दिन बाद रविवार को आदित्य ने अपनी पत्नी मुस्कान से कहा, मुस्कान, जल्दी से तैयार हो जाओ, आज माँ पिताजी से मिलने जाना है। क्या? मैं नहीं जाने वाली उस बस्ती में, मुस्कान ने नाक भौं सिकड़ते हुए बोला। कह दिया तो आदित्य ने कहा, लेकिन मुस्कान, माँ की तबीयत खराब है, तीन दिन से पिताजी दौड़ रहे हैं हॉस्पिटल। पिताजी का भी फ़ोन आया था और मिलने जाना तो दूर, मैं तो उन्हें पैसे तक नहीं भेज पाया। तो ड्राइवर के हाथ भेज दो ना पैसे, मुझे चलने को मत कहो। लेकिन मुस्कान, माँ का हाल चाल पूछने तो जाना पड़ेगा ना। ये तो अच्छा हुआ कि उन्होंने दोबारा फ़ोन नहीं किया, वरना मेरे पास समय कहाँ था वहाँ जाने के लिए। यह सुनकर मुस्कान घबराई हुई सी बोली, अरे हाँ, दो तीन दिन पहले पिताजी का फ़ोन आया था मेरे फ़ोन पर, पर मैं तुम्हें बताना ही भूल गई। क्या? तुम ये बात भूल कैसे सकती हो? वो दरअसल तुम उस समय वीडियो कॉन्फ्रेंस में बिजी थे, वो तुमसे बात करना चाहते थे। मैंने कहा मैं बाद में बात करवा दूंगी। लेकिन आदित्य, मुझसे भूल हो गई, मुझे याद नहीं रहा। ऐसी कोई परेशानी वाली बात होगी। आदित्य ने बिना देर किए अपने पिता को फ़ोन लगाया, लेकिन फ़ोन व्यस्त था। मैं अभी वहाँ जाता हूँ, कहकर आदित्य जल्दीबाजी में घर से बाहर निकल गया। कुछ देर बाद श्यामलाल जी के घर के बाहर एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुकी और गाड़ी से उतरकर आदित्य घर के अंदर आया। उस समय उनके पिता अपने एक दोस्त के साथ बैठे हुए थे। अंदर आते ही आदित्य ने उन दोनों के पैर छुए, अपनी जेब से दस हजार रुपये निकालकर मेज पर रखे और पास रखे टेलीफोन की ओर देखते हुए नाराज़गी जताते हुए बोला, क्या पिताजी, मैंने आपको कितनी बार फ़ोन किया, लेकिन आपका फ़ोन ही नहीं लगा। ये देखो, आपने रिसीवर ही ठीक से नहीं रखा। अच्छा बेटा, और मैं तुम्हें दो दिनों से फ़ोन लगाकर थक चुका हूँ, उसका क्या? अरे पिताजी, क्या बताऊँ मैं कितना व्यस्त था। जिस समय आपको आपका फ़ोन आया मैं उस समय सीएम के साथ वीडियो कॉल पर वीडियो कॉल पर था। लेकिन आपने दोबारा फ़ोन क्यों नहीं किया? बेटा, मैंने एक बार नहीं, कम से कम दस बार फ़ोन लगाया था बहू के मोबाइल पर। यकीन नहीं होता तो देखो मेरा मोबाइल। अच्छा, शायद उनका फ़ोन स्विच ऑफ होगा। चलो छोड़ो, आप ये मिठाई खाओ पिताजी, अब आपके बेटे की तरक्की हो चुकी है, मैं कैबिनेट सेक्रेटरी बन चुका हूँ। लेकिन काका आप भी खाइए। माँ जल्दी बाहर आओ, मैं आपकी फेवरेट मिठाई लाया हूँ, बहुत बड़ी खुशखबरी है। रहने दो बेटा, तुम्हारी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही। श्यामलाल जी गंभीर स्वर में बोले तो आदित्य दुखी जताते हुए बोला, सिर्फ तुम्हारी लापरवाही के कारण मेरी माधवी हमेशा हमेशा के लिए। कहते हुए श्यामलाल जी की आंखें आंसुओं से भर आई। क्या ये क्या कह रहे हैं आप? आदित्य चिल्लाने लगा। तभी श्यामलाल जी के दोस्त भूषण जी ने कहा, बेटा तुम्हारे पिता ने डॉक्टर मल्होत्रा से सलाह ली तो उन्होंने अच्छे अस्पताल में जाने को कहा, लेकिन बिना पैसे के बड़े अस्पताल में तुम्हारी माँ को एडमिट तक नहीं किया। तुम्हारा ये बूढ़ा बाप उन लोगों के सामने गिड़गिड़ाता रहा, हाथ पांव सब जोड़ता रहा, लेकिन पैसे जमा करवाए बिना वो इलाज शुरू करने को बिल्कुल तैयार नहीं थे। यह सब सुनकर आदित्य के होश उड़ गए। वह अपना सिर पकड़कर जमीन पर बैठ गया। आज उनकी माँ उनकी लापरवाही के कारण ही इस दुनिया से चली गई थी। फिर कांपते स्वर में वो बोला, और माँ, माँ का अंतिम संस्कार? अंतिम संस्कार भी परसों ही हो चुका है। फिर रोते हुए आदित्य बोला, आपने मुझे बताया तक नहीं, ऐसा क्यों किया आपने? ऐसा क्यों किया बेटा? मेरे पास यहाँ बहुत लोग हैं मदद के लिए, तुम अपने घर जाओ। ज़रूरत के समय पर अगर तुम यहाँ होते तो तुम आज माधवी हमारे साथ होते। अब निकल जाओ यहाँ से, और हाँ ये पैसे भी ले जाओ, अब कोई ज़रूरत नहीं है मुझे इनकी। उदास भाव से आदित्य अपने घर वापस लौट आया। ऐसे कैसे कर सकते हैं पिताजी मेरे साथ, अपनी माँ के अंतिम दर्शन भी नहीं कर पाया मैं। आदित्य की इस बात पर उनकी पत्नी मुस्कान बोली, लेकिन आदित्य, पिताजी ने उनका संस्कार इतनी जल्दी क्यों कर दिया? मुस्कान, अगर तुमने फ़ोन उठाया होता तो ये नौबत न आती। ये देखो तुम्हारे फ़ोन में दस मिस कॉल हैं। लेकिन आदित्य, ये कॉल्स किसी अनजान नंबर से आई है, मुझे कैसे पता चलता कि फ़ोन तुम्हारे पिताजी का है? दो दिन बीते तो आदित्य के पास उनके ससुर जी का फ़ोन आया। मुस्कान ने फ़ोन उठाया तो आवाज़ आई, बेटी जल्दी से टीवी ऑन करो। लेकिन हुआ क्या? सवाल मत पूछो मुस्कान, न्यूज़ चैनल लगाओ अभी। मुस्कान ने जल्दी से टीवी लगाया तो सामने खबर आ रही थी, अदालत ने आज एक इतिहास ऐतिहासिक निर्णय लिया है। एक वृद्ध औरत, उनकी मृत्यु दिल का दौरा पड़ने के कारण हुई। उनके पति ने अपने बेटे पर ही उनकी हत्या का आरोप लगाया है और कोर्ट ने भी पुलिस को एफआईआर दर्ज करने का आदेश दे दिया है। और बेटी, तुम्हें ये जानकर हैरानी होगी कि जिस पर केस हुआ है वो कोई और नहीं बल्कि मेरा दामाद आदित्य है। इतना सुनते ही आदित्य और मुस्कान की हवाइयाँ भी उड़ गई। फिर टीवी स्क्रीन पर दिखाई दिए श्यामलाल जी। तो बताइए सर, जब आपकी पत्नी माधवी की मृत्यु हार्ट अटैक से हुई तो अपने बेटे पर आप हत्या का आरोप कैसे लगा सकते हैं? देखिए मैडम, ये एक हत्या ही है। मेरे बेटे की लापरवाही के कारण ही मेरी पत्नी की मृत्यु हुई है। यदि मेरी पत्नी को ठीक समय पर इलाज मिल जाता तो वो आज जिंदा होती। मेरा मानना है कि आज बहुत से बुजुर्ग ऐसी ही समस्याओं से गुजर रहे हैं और मैं इस बात का माननीय कोर्ट का आभारी हूँ जो उन्होंने मुझे उस समय समस्याओं को सामने लाने का मौका दिया। मुझे पूरा यकीन है कि मुझे अदालत से न्याय ज़रूर मिलेगा। यह देखकर तो मुस्कान के पैरों तले ज़मीन खिसक गई और आदित्य को तो जैसे काटो तो खून नहीं। जब श्यामलाल जी घर लौटे तो उनके पास आदित्य का फ़ोन आया, हेलो पिताजी, आप अपने बेटे के साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? फिर श्यामलाल जी ने कहा, बेटा अब तो अदालत में ही बात होगी, और फ़ोन रख दिया। फिर श्यामलाल जी अपनी आराम कुर्सी पर बैठ गए। जैसे ही आंखें बंद की तो आंसुओं से सदाबोर आंखों से आंसू निकलकर उनके झुर्रीदार गालों को भिगो गए। धीरे धीरे एक आईएएस अधिकारी पर मुकदमे की खबर पूरे शहर में आग की तरह फैलने लगी और इस कारण आदित्य को नौकरी से सस्पेंड कर दिया गया। अब केस कोर्ट में गया तो श्यामलाल जी ने अपना केस खुद ही लड़ने का फैसला किया। हालांकि अपनी मदद के लिए उन्होंने वकील नियुक्त किया था। कार्यवाही शुरू हुई। सबसे पहले तो श्यामलाल जी ने अपने फैमिली डॉक्टर को बुलाया और पूछा, जिस दिन मैं अपनी पत्नी को आपके पास चेकअप के लिए लेकर आया था उस दिन क्या क्या हुआ था, आप सबको बता दीजिए। तो फिर डॉक्टर ने कहा, जिस दिन उन्होंने माधवी जी का चेकअप कर किया तो श्यामलाल जी को बताया था कि उन्होंने माइल्ड हार्ट अटैक आया है और उन्हें किसी अच्छी अस्पताल में देखने की सलाह दी, दिखाने की सलाह दी। श्यामलाल जी के पास फीस के भी पूरे पैसे नहीं थे तो मैंने उनके पैसे नहीं लिए। इस बात पर श्यामलाल जी ने कहा, जज साहब अब आप ही बताइए, अगर मेरे पास डॉक्टर की फीस के पैसे होते तो मैं कैसे अपनी पत्नी का इलाज अच्छे अच्छे अस्पताल में नहीं करवाता। फिर श्यामलाल जी ने एक अन्य डॉक्टर को बुलाया और जज साहब को बताया कि ये उनकी अस्पताल के डॉक्टर हैं जिस अस्पताल में वे अपनी पत्नी को इलाज के लिए लेकर गए थे।
फिर अस्पताल के डॉक्टर ने अपनी गवाही में कोर्ट को बताया कि जब श्यामलाल जी अपनी पत्नी को लेकर आए थे तो उनके पास अपनी पत्नी के इलाज के लिए बिल्कुल भी पैसे नहीं थे, इसलिए डॉक्टर ने इलाज करने से मना कर दिया था, क्योंकि ये अस्पताल के नियम के खिलाफ था। श्यामलाल जी ने मुझे बताया कि उनका बेटा एक आईएएस ऑफिसर है और वह अगले ही दिन आपका पूरा पैसा चुका देगा, परंतु जब अस्पताल मैनेजर मैनेजमेंट ने उन्हें अपने बेटे से बात करवाने को कहा तो बाकी काफ़ी देर तक तो फ़ोन लगाते रहे पर अपने बेटे से बात नहीं करवा पाए। फिर श्यामलाल जी बोले, जज साहब, मैं उन रात आदित्य को फ़ोन लगाता रहा लगाता रहा फ़ोन, लेकिन उसने एक बार भी फ़ोन नहीं उठाया। और फिर जब मैंने अपनी बहू मुस्कान को फ़ोन लगाया तो उसने कहा कि आदित्य अभी किसी काम में व्यस्त है। मैं उसे बताने ही लगा था कि बहू इमरजेंसी की स्थिति है, लेकिन बिना सुने ही उसने फ़ोन काट दिया। जज साहब, जैसे पैसे के अभाव में कोई डॉक्टर मेरी पत्नी का इलाज करने को तैयार नहीं था। उसके बाद जब मैं अपनी पत्नी को लेकर सरकारी अस्पताल में जा रहा था, उसी दौरान उनकी हालत बहुत अधिक गंभीर हो गई और रास्ते में ही उसने दम तोड़ दिया। इस पर आदित्य के वकील ने अपनी दलील दी और श्यामलाल जी को दोषी ठहराते हुए बोला, लेकिन आपको उसी अस्पताल में रहकर आदित्य को फिर से फ़ोन लगाना चाहिए था। कुछ समय बाद वो फ़ोन का जवाब ज़रूर देता। आपकी जल्दबाजी के कारण आपकी पत्नी की मृत्यु हुई है। फिर श्यामलाल जी गुस्से से बोले, बिल्कुल गलत जज साहब, आप पूछिए डॉक्टर से कि मैंने कितनी देर वहाँ इंतज़ार किया, कितनी बार अपने बेटे को फ़ोन लगाया, जब कहीं से कोई मदद नहीं मिली तभी मैं अपनी पत्नी को सरकारी अस्पताल में लेकर जाने लगा कि शायद उनकी जान बच जाए। इससे ज़्यादा इंतज़ार करता भी तो केवल इतना ही फ़र्क पड़ता कि मेरी पत्नी सड़क की बजाय अस्पताल में मर जाती। इन सब बातों को सुनने के बाद जज ने अगली तारीख दे दी। सुनवाई खत्म होने के बाद जैसे ही श्यामलाल जी बाहर निकले तो मीडिया वाले उनका इंटरव्यू लेने को तैयार खड़े थे। एक आम आदमी होते हुए भी जिस तरह की दलीलें उन्होंने पेश की थी, बड़े बड़े वकील भी उनके आगे घुटने टेक देते थे। अगली सुनवाई में जज साहब ने श्यामलाल जी से पूछा कि आखिर आप इस केस के चाह केस से चाहते क्या हैं? तो श्यामलाल जी ने कहा, जज साहब, मुझे दो सौ करोड़ रुपये की रकम चाहिए। यह सुनकर जज साहब बोले, लेकिन इतने रुपये क्यों? तो श्यामलाल जी ने बोले, क्योंकि मैंने आज तक जिस जितने भी पैसे अपने बेटे पर खर्च किए हैं वो कुल मिलाकर ढाई करोड़ रुपये की रकम बनती है। तभी आदित्य का वकील बोला, मिस्टर श्याम, आप गलत पागल हो गए हैं क्या? आप जानते भी हैं आप कितने पैसे मांग रहे हैं? तो श्यामलाल जी बोले, जब आदित्य पाँच साल का था तब हमने हमें पता चला कि उसके दिल की एक गंभीर बीमारी है, जिसका इलाज ऑपरेशन से ही संभव था और जिस पर लाखों रुपये खर्च होने थे। उसके इलाज के लिए हमने अपने gaon ki ज़मीन बेच दी थी। अगर आज वो ज़मीन मेरे पास होती तो उसे बेचने पर मुझे लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपये मिलते। इसलिए मुझे अपने बेटे से उस ज़मीन की आज की कीमत कितनी रकम चाहिए और साथ ही साथ मुझे वो रकम भी चाहिए जो मैंने अपने बेटे की पढ़ाई पर खर्च की। आदित्य आईएएस बनना चाहता था, लेकिन उनके लिए उसे अच्छी कोचिंग की ज़रूरत थी, जिनकी फीस इतनी ज़्यादा थी कि मैं उसे अफोर्ड नहीं कर सकता था। इसलिए उसकी पढ़ाई के लिए मुझे लाखों का लोन लेना पड़ा। उन लोन किस्त मैं आज तक चुका रहा हूँ। मेरी इतनी हैसियत नहीं थी, परंतु अपनी हैसियत से बाहर जाकर दिन रात मेहनत करके अपने बेटे को बड़ा किया और आज जब आईएएस ऑफिसर बन गया तो हमें उसी पुराने मकान में छोड़कर अपनी पत्नी के साथ आलीशान बंगले में रहने लगा। उसके बाद वो हमारी सारी जिम्मेदारियों से मुक्त हो गया। अपने इकलौते बेटे का चेहरा देखने तक को तरस गई तर मेरी पत्नी और मैं। कहते कहते श्यामलाल जी की रो, रोने लगे। इस सब बातों से मेरी पत्नी भी गंभीर चिंता में रहने लगी। फिर रोते हुए श्यामलाल जी बोले, जज साहब, जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो अपनी ज़िंदगी में इतने व्यस्त हो जाते हैं कि अपने माँ बाप को भी भूल जाते हैं। जिस माँ बाप ने दिन रात एक करके अपने बच्चों को पाल पोस कर बड़ा किया, उन्हीं माँ बाप की बूढ़ी धुंधलाती आंखें बच्चों की इस झलक पाने को तरस जाती है। खैर, जिस इंसान पर मैंने अपनी मेहनत के पैसे खर्च किए, अगर उसे भी मेरी कदर नहीं है तो उसे वो सारे पैसे भी वापस लौटा देने चाहिए। श्यामलाल जी की यह दलील सुनकर कोर्ट में बैठे सभी लोग की आंखें भी आंसुओं से भर आई। कोर्ट की सुनवाई के बाद आदित्य और मुस्कान थके हारे घर पहुंचे तो मुस्कान के पापा भी वहां पहुंच गए। मुस्कान किचन में चाय बनाने के लिए जाने लगी, तभी आदित्य ने कहा, मुस्कान सच सच बताना, तुम्हें पता था ना कि उस अनजान नंबर से पिताजी ही फ़ोन कर रहे थे?
हाँ, मुझे पता था और मैं जानती थी कि अगर मैंने फ़ोन उठाया। लेकिन मुझे लगा अगर फ़ोन उठाई तो पिताजी फिर से अपना दुखड़ा सुनाना शुरू कर देंगे, इसलिए हमने फ़ोन नहीं उठाया। लेकिन मुस्कान, आज तुम्हारी वजह से मैं इतनी बड़ी मुसीबत में फंसा हुआ हूँ। लेकिन इसमें मेरी कहाँ गलती है? जब उन्होंने पहली बार फ़ोन किया था तब मैंने ही फ़ोन उठाया था। क्या उस समय वो पूरी बात नहीं बता सकते थे कि माँ की तबीयत खराब है? फिर आदित्य अपने ससुर जी से बोला, पापा मुझे लगता है कि वो पैसे मेरे पिताजी ने मांगे हैं, मुझे उन्हें दे देना चाहिए। इस बात पर मुस्कान गुस्से से भड़कते हुए बोली, हाँ हरगिज नहीं। आज तक तुम्हारे पिता ने तुम पर जितने भी पैसे खर्च किए हैं वो उनका कर्तव्य था। तभी माता पिता अपने बच्चों के लिए करते हैं, सभी करते हैं। उन्होंने कुछ नया नहीं किया है जो खर्च के पैसे मांगने निकल पड़े हैं। ऊपर से जमाने भर में हमारी बेइज्जती करवा कर रख दी। कान खोल कर सुन लो, जितनी बदनामी हमारी हुई है ना, अब तो मैं उन्हें एक पैसा नहीं देने वाली। शट अप मुस्कान, बंद करो अपनी बकवास, पहले ही मैं बहुत परेशान हूँ, आदित्य गुस्से से चिल्लाया। तो उसके ससुर जी बोले, मेरे पास एक तरकीब है जिससे सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी। कैसी तरकीब पापा? आदित्य ने पूछा। तो उसके ससुर जी ने उसे सारा प्लान समझाया, जिसे सुनकर मुस्कान के चेहरे पर एक कुटिल मुस्कान आ गई। आदित्य को भी बात पसंद आई तो उसके ससुर जी ने पहले मोबाइल से कहीं बात की और फिर फोन रखते हुए बोले, अगली तारीख को बात पक्की समझो, ये केस ख़त्म हो जाएगा। तभी अगली तारीख को जब सभी कोर्ट पहुँचे तभी श्यामलाल जी के कानों में एक पत्रकार की आवाज़ आई, ऐसे नालायक बेटे को तो फांसी की सज़ा होनी चाहिए, इसे तो मौत की सज़ा होनी चाहिए, उम्र कैद की सज़ा होनी चाहिए, जिसके कारण उसके पिता को इतना दुख झेलना पड़े। ये सुनते हुए ही श्यामलाल जी के पीछे मुड़कर देखने लगे और बोले, आदित्य मेरा बेटा है। ये केस करने के पीछे मेरा एक ही मकसद है कि मैं उसे एक सबक सिखा सकूँ, न केवल उसे बल्कि आज की पीढ़ी को भी जो समझती है कि बुजुर्ग लोग पुराने और बेकार हो चुके हैं, फर्नीचर की तरह फेंक देते हैं। कार्यवाही शुरू हुई तो आदित्य के वकील ने खुद आदित्य को ही कटघरे में बुलाया और उसने बयान दिया कि उसके पिता श्यामलाल जी को भूलने की बीमारी है। यह सुनकर श्यामलाल जी की हैरानी का ठिकाना न रहा। उसके बाद आदित्य के वकील श्यामलाल जी के वकील से पूछताछ की और उसने श्यामलाल जी के भूलने की बीमारी की बात पूछी तो उसने भी झूठी गवाही दे दी कि श्यामलाल जी बहुत सी बातें भूल जाते हैं। यह सुनकर श्यामलाल जी को बहुत गुस्सा चढ़ा। वह समझ गए थे कि उसके वकील का ईमान बिक चुका है और वह विरोधी टीम में शामिल हो चुका है। लेकिन श्यामलाल जी इस स्थिति के लिए भी पूरी तरह से तैयार थे। उसी समय वो खड़े हुए और अपने ही वकील से बोले, वकील साहब, आपने सही कहा, मुझे भूलने की बीमारी है। मुझे तो ये भी याद नहीं कि ये केस मैंने किस दिन फाइल किया। लेकिन आपको तो याद होगा ना? श्यामलाल जी की ये बात सुनकर वकील हड़बड़ा उठा और थोड़ी देर दिमाग पर जोर डालने के बाद बोला, शायद सत्रह या अठारह अक्टूबर। जी नहीं, बीस अक्टूबर। अच्छा ये बताइए कि केस की सुनवाई कौन कौन सी तारीख को हुई? श्यामलाल जी ने पूछा तो वकील बोला, मेरी डायरी में सब लिखा है, अभी देखकर बता देता हूँ। अरे अरे अरे, इतनी तकलीफ करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको याद नहीं है तो मैं बता देता हूँ। चौबीस अक्टूबर, चार नवंबर, पाँच पंद्रह नवंबर और आज सत्ताईस नवंबर। अच्छा ये बताइए कि हम दोनों अभी जिस टैक्सी में बैठकर आए उस टैक्सी का नंबर क्या था? इस प्रश्न पर वकील हैरान रह गया। तो फिर श्यामलाल जी बोले, चलिए मैं बता देता हूँ। और श्यामलाल जी ने उस टैक्सी की पूरी नंबर बता दी। आदित्य और मुस्कान के साथ साथ उनका वकील भी हैरान खड़ा रह गया। उन्होंने साबित कर दिया था कि उनकी याददाश्त बाकी लोगों से कहीं ज़्यादा तेज है। उनके बाद जज साहब अपने फैसले पर पहुँच गए और बोले कि आदित्य निर्दोष है, भले ही वह अपने माता पिता के प्रति लापरवाह रहा हो, लेकिन इस कारण उसे अपनी मां की हत्या का दोषी करार नहीं दिया जा सकता। लेकिन आज तक जितने भी पैसे श्यामलाल जी ने अपने बेटे पर खर्च किए हैं वो पैसे आदित्य को उन्हें वापस लौटाने होंगे। यह फैसला सुनकर श्यामलाल जी की आंखों में आंसू आ गए और जज साहब के सामने हाथ जोड़ते हुए बोले, मैं जानता था कि आदित्य को कोई सज़ा नहीं होगी, परंतु मैं समाज में जागरूकता लाना चाहता था ताकि आज की पीढ़ी अपने माँ बाप की कद्र करे और उन्हें सम्मान दे। दो महीने बीते तो एक दिन आदित्य के पास एक फ़ोन आया, हेलो बेटा आदित्य, जन्मदिन मुबारक हो। यह सुनकर आदित्य की हैरानी का ठिकाना न रहा, क्योंकि यह आवाज़ किसी और की नहीं बल्कि उनकी माँ माधवी जी की थी। माँ, आप आप जिंदा हैं? कांपते हुए आदित्य बोला। तो दूसरी ओर से श्यामलाल जी ने कहा, हाँ बेटा, तुम्हारी माँ जिंदा है, हमें छोड़कर वो कहीं नहीं गई है। मैंने दुनिया के सामने, वकील के सामने झूठ बोला था। यह सुनकर आदित्य की आंखों में खुशी के आंसू आ गए और सामने खड़ी मुस्कान को समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर हुआ क्या है। आदित्य ने जब फोन रखा और यह बात बताई तो मुस्कान गुस्से से तमतमा उठी। यह सब करके तुम्हारे पिताजी ने बहुत बड़ी गलती कर दी। अब मैं उन्हें दिखाऊंगी कि कोर्ट में किसी को कैसे घसीटा जाता है।
यह तुम क्या कह रही हो मुस्कान, आदित्य बोला। तो मुस्कान ने कहा, तुम्हें अंदाज़ा भी है उनकी वजह से हमारी कितनी बदनामी हुई है। हर सोशल मीडिया पर साइट पर हमें ट्रोल किया जा रहा है। कहीं बाहर निकलती हूँ तो लोग कहते हैं, मुझे देखकर तरह तरह की बातें करते हैं। अब तो घर से बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया है। अब मैं उन्हें जेल भिजवाऊंगी। देखो मुस्कान, शांत हो जाओ। बिल्कुल नहीं, अब तुम देखते जाओ मैं क्या करती हूँ। कहते हुए मुस्कान ने अपने पापा को फ़ोन लगाया। अगले ही दिन पुलिस श्यामलाल जी को गिरफ्तार करके ले आई और केस फिर से खोला गया। जैसे ही पुलिस सुनवाई के लिए श्यामलाल जी को अदालत में लेकर गई तो मीडिया वाले बोले, अरे बाबा, आपने ये सब क्यों किया? दुनिया वालों को आप आप पर इतना विश्वास था। तो श्यामलाल जी मुस्कुराते हुए बोले, मैंने कुछ गलत नहीं किया है। सुनवाई के दौरान श्यामलाल जी से सारी घटना की सच्चाई पूछी गई तो उन्होंने कहा, जब मेरी पत्नी को एक अस्पताल में इलाज देने में मना कर दिया गया तो मैं उसे ऑटो में बिठाकर दूसरे अस्पताल ले जाने लगा। माधवी बिल्कुल बेसुध हो चुकी थी और रास्ते में ही मैंने सो, सोहन को फ़ोन कर दिया था। वो सोहन जिसकी मैंने बरसों पहले थोड़ी सी मदद की थी, वो तुरंत मेरी मदद के लिए वहाँ पहुँच गया। जबकि मेरा अपना बेटा जो मेरा खून नहीं, खून था, उसे मेरी परेशानियों से कोई सरोकार नहीं था। सोहन ने तुरंत अस्पताल में पैसे जमा करवा दिए और माधवी का इलाज शुरू हो गया। दूसरे दिन उसे अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया तो मैंने उसे सोहन के पास उसके घर पर भेज दिया। लेकिन आदित्य से मैं अभी नाराज़ था क्योंकि उसके कारण आज उनकी माँ की मृत्यु भी हो सकती थी और उसे सबक सिखाने के लिए मैंने एक झूठा सा नाटक किया ताकि मैं उसके खिलाफ एक केस फाइल कर सकूं। ये सारी बात सुनकर मुस्कान गुस्से से आग बबूला हो गई और बोली, देखिए जज साहब, सब कुछ दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। अपने ही बेटे बहू से ये लोग इस हद तक नफरत करते हैं कि पूरे शहर में उनकी इज्जत की धज्जियां उड़ा कर रख दी। आपसे गुजारिश है कि जज साहब, आप इन्हें कड़ी से कड़ी सजा दें और झूठ बोलकर जो पैसे इन्होंने लिए हैं वो ब्याज समेत हमें वापस दिलवाइए। माधवी जी जो कोर्ट में बैठी सारी बातें सुन रही थी, अब चुप न रह सकी और कटघरे में आकर कहने लगी, हमारा बेटा आदित्य शादी के पूरे पाँच साल बाद पैदा हुआ था। इसे पाने के लिए मैंने कितने व्रत रखे, कितनी पूजा की, उसके बाद कहीं जाकर भगवान ने मेरी सुनी। जिस बच्चे को हमने इतनी मन्नतों से पाया, इतने प्यार से पाल पोस कर बड़ा किया, उसे उनके पैरों पर खड़ा किया, क्या हम उनसे नफरत करेंगे? हमारा बेटा अफसर बन गया, हम लोगों से अलग हो गया, फिर भी हमारा प्यार उसके लिए कम नहीं हुआ। यह सुनकर आदित्य की आंखें आंसुओं से भर उठी। फिर माधवी जी बोली, और जहाँ तक रही बहू की बहू की बात, तो आदित्य को तो फिर छः महीने में एक बार हमसे मिलने आ जाता था, लेकिन बहू उसके साथ कभी नहीं आई। बेसन के लड्डू देसी घी में नारियल डालकर बर्फ़ी से सब बहू को बहुत पसंद था, सब बनाकर भेजती थी मैं उसके लिए। एक साल पहले बहू बीमार पड़ गई थी, इतनी बीमार कि उसकी जान पर बन आई थी और उसके ससुर जी नंगे पैर चलकर मन्नतें मांगी थी मंदिर जाकर अपनी बहू की सलामती की प्रार्थना करने के लिए, और आज ये कहती है कि हम उनसे नफरत करते हैं। मुस्कान बहू, जो रुपये तुम अपने ससुर जी से मांग रही हो ना, उसमें से एक पैसा भी अब उनके नाम पर नहीं है। यहाँ तक कि उन्होंने जो अपनी बस्ती वाला मकान भी बेच दिया है। यह सुनकर मुस्कान का वकील बोला, झूठ, बिल्कुल झूठ, ऐसा हो ही नहीं सकता कि इतने पैसे आपने खर्च कर दिए। तो माधवी जी बोली, लेकिन ये सच है, मेरे पति ने उन पैसों से एक बहुत बड़ा वृद्ध आश्रम बनाया है, जिसमें औलाद द्वारा दुष्कारे जाए बूढ़े बूढ़ियों का सभी सुविधाएं उपलब्ध है, ताकि वो लोग अपने जीवन की संध्या बेला में आनंद से रह सके। उन्हें पता था कि उन्होंने अपराध किया है और एक दिन सच्चाई सबके सामने भी आएगी, लेकिन वे लाखों बुजुर्गों के परेशानियों, उनका दर्द, उनके दुख सबके सामने लाना चाहते थे और अपने इस मकसद में वो कामयाब भी हो गए हैं। ये सारी बातें सुनकर अदालत में बैठे सभी लोग तालियां बजाने लगे और शायद मुस्कान के कठोर हृदय में भी कुछ भावनाएं जागृत हो गई। खड़ी होकर वह बोली, जज साहब, मैं अपना केस वापस लेती हूँ और कोर्ट से बाहर चली गई। तभी जज साहब बोले, केस तो वापस ले लिया गया है, लेकिन श्यामलाल जी ने जो किया उसे अदालत माफ़ नहीं कर सकती, इसलिए उन्हें तीन महीने कैद की सज़ा सुनाई जाती है। श्यामलाल जी ने खुशी खुशी सज़ा को स्वीकार कर लिया और तीन महीने बाद जब जेल से निकले तो सीधे अपने वृद्ध आश्रम में चले गए। उनके बेटा बहू ने आकर उनसे माफ़ी मांगी और पुरानी बातें भूल कर उन दोनों को अपने साथ चलने को कहा। हालांकि श्यामलाल जी ने उन्हें माफ़ कर दिया था, लेकिन वे उनके साथ चलने को तैयार नहीं थे। अब उन्होंने अपनी बाकी की ज़िंदगी वृद्ध आश्रम में ही बिताने का फैसला कर लिया था।
कुछ दिनों बाद कोर्ट के वही जज उनके वृद्ध आश्रम में आए, जिन्होंने श्यामलाल जी का मुकदमा सुना था। वृद्ध आश्रम का माहौल देखकर जज साहब बहुत स्वाभाविक, बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो गए, बहुत प्रभावित हुए। बीमार बुजुर्गों के लिए वहाँ डॉक्टर और नर्स का भी इंतजाम था। सभी अटेंडेंस बुजुर्गों का भरपूर ख्याल रख रहे थे। परिवार जैसा माहौल बना हुआ था। जब श्यामलाल जी ने जज साहब को देखा तो आश्चर्यचकित रह गए। फिर जज साहब बोले, श्यामलाल जी, मैं यहाँ आपका शुक्रिया अदा करने आया था। मेरा बेटा जो बेंगलुरु में नौकरी करता है, महीने में एक या दो बार बड़ी मुश्किल से फ़ोन किया करता था, लेकिन जब से तुम्हारा केस सामने आया है उसके बाद से वह मुझे दिन में दो बार फ़ोन करने लगा है और तो और हर वीकेंड पर पत्नी और बच्चों के साथ मुझसे मिलने भी आता है। इसके लिए मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ। कहते हुए जज साहब ने श्यामलाल जी को गले से लगा लिया। उस समय श्यामलाल जी के चेहरे पर मुस्कान और आंखों में खुशी के आंसू थे। तो दोस्तों, ये थी आज की prernadayak family story. आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं एक अच्छी सी ऐसी ही स्टोरी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। हर हर महादेव।